दोस्तो यदि आप गुजरात के गिर्नार में गुमने के लिए आये हैं और शाम को आपको घर पे बना हुआ प्योर देसी काठिया वड़ी खाना खाना है तो गिर्नार टलेटी में एक बेश जगा है जिसका नाम है दा माउंटेन व्यू तो चलिए दोस्तो आज मैं आपको ल फैमेली के साथ ही खाना खाने आ सकते हैं आप जैन्स है अकेले हैं तो यहाँ पर आपको एंटरी नहीं मिलेगी यहाँ पर एक फैमेली के सारे सदश्य मिलके यहाँ पर खाना बनाते हैं यहाँ पर खाने में कोई भी मिलावत नहीं होती है फ्रेस और ताजा खाना यहाँ मिलता है आने में यहाँ पर हर सबजी का अलग ही टेस्ट है और यहाँ पर आप देख रहें कि रोटी बाजरे का रोटला बाखरी यह सारी कीजिए यहाँ पर चूले पर बनाई जाती है जिसका टेस्ट लाजवाब होता है कोई भी चीज आपको ठंडी नहीं मिलेगी रोटी म पादिष्ट है खाना यहाँ के खाने का टाइमिंग आपको बता दे कि शाम को साथ बजे से लेकर रात को ग्यारा बजे तक यह ओपन रहता है और सुमवार के दीन यहाँ पर बन रहता है दिखी यहाँ के मैनों में 80 रुपे से ज्यादा कोई डीस नहीं है यानि आप कोई सब्जी ले रहे हो यहाँ पर तो 80 रुपे से ज्यादा नहीं है से निचे है सारे जो रेट है यहाँ पर पंजाबी खाना नहीं मिलता है सिर्फ और सिर्फ गुजराती काठियावडी खाना मिलता है तो देखी दोस्तों यहाँ पर सलाड में मिक्स सलाड है और मसाला मिर्च है कोबी इसका कचुंबर है और लसुन की चटनी है और इसके साथ साथ यहाँ पे एक हरी मिर्च की बी अलग से ही चटनी मिलती है वो बहुत ही लाजवाब टेश्ट रहता है इसका और यहाँ पर खाने के लिए जो भी चीज़ आप मंगाओगे वो पहले से बनी हुई नहीं नेती है फ्रेश थड़का लगता है फ्रेश ही खाना यहाँ पर मिलता है तो दोस्तों खाने का हमने ओडर कर दिया है और खाने में हमने मंगाया है बरेला रिंगन बटा का दही तिखारी कड़ी गिरनारी खिचडी जो फ्राइ किया हुआ रहता है और बाजरी का वगारेला और प्लैन रोटी है वो भी गी लगा की देशी काठियावाडी पर देश्टी शाना है स्वादिश्ट भी है और इतने गरमला मसाले भी नहीं है इसमे फुरा हुममेड है तो दोस्तो हमारा डिनर हो चुका है और खाना बहुत ही मज़ेदार था बहुत ही मज़ा आया घर जैसा खाना खाने में और हम लोग पांच लोग थे तो पांच लोगों का आप देख रहे कि यहाँ पे सिर्फ साथ सो नब्बे रुपे बिल बना है यानि कुछ भी नहीं है एक बार यहाँ पे कैसे पहुचना है उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ तो दिखिए जो स्टेच्यू है जो अपना जुनागर से जब गिरनार जाते है तो यह स्टेच्यू आता है तो स्टेच्यू के एकदम ही सामने यह गेट लगा हुआ है तो इस गेट से आपको अंदर एंट्री करना है और यहाँ से लगबग एक से डेट किलोमेडर की दुरी पे ही दा माउंटिन व्यू स्थीत है तो उमीद करता हूँ दोस्तों आपको यह मेरी वीडियो पसंद आई होगी और यदि पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ सेर करना न भूले और जो दोस्त लोग मेरी चैनल पे पहली बार है वो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना न भूले ताकि मेरे लेटेस वीडियो की नोटिपिकेशन आपको मिलती रहे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जै जै गर्वी गुजराद